Hello everyone, welcome to our channel. This is Srishti Agarwal. तो मैं आप सभी कक्षा आठ के स्टूडेंट्स के लिए लेकर आई थी प्रखर सब्जेक्ट इंग्लिश की worksheet की सॉल्यूशन, जिसमें हमने काफ़ी सारी worksheet की सॉल्यूशन देख ली। यहाँ पर आगे बढ़ते हुए देखेंगे worksheet 89 से कंटिन्यू क्वेश्चन है यहाँ पर सबसे पहले worksheet 89 में, given below some situation for you, think carefully and write the answer. आपको कुछ सिचुएशन दी गई है आपसे संबंधित, तो आपको थिंक करना है, सोचना है और उनके आंसर करने हैं। What would you do if you saw a child throwing garbage in class? क्या करोगे आप जब आप देख रहे हो किसी को कचरा फेंकते हुए क्लास में? तो I will instruct him to follow rules and throw the dustbin box. तो मैं उसे कहूँगा, इंस्ट्रक्ट करूँगा और क्या करूँगा कि मैं उसे डस्टबिन में डालने के लिए कहूँगा उस कचरे को। What would you do if you saw something, someone stealing from a shop? कुछ चुरा रहा है अगर दुकान से कोई, तो आप क्या करोगे? I will report it is to shopkeeper. मैं दुकानदार से इसकी रिपोर्ट करूँगा। What would you do if you get locked in the toilet? आप लॉक हो जाएं अगर टॉयलेट में, बाथरूम में बंद हो जाए तो क्या करोगे? I will shout, मैं चिल्लाऊंगा। What would you do if you get 1000 rupees? I will give it to my parents. मैं अपने पेरेंट्स को दूंगा, मैं खुद उसको खर्च नहीं करूंगा, क्योंकि बच्चों को खुद से खर्च नहीं करने चाहिए पैसे, अपने पेरेंट्स को देने चाहिए। जो भी चीज़ की ज़रूरत है वो अपने पेरेंट्स से कह दें, वो ला करके ज़रूर से उन्हें देंगे। What would you do if you become the sarpanch of your village? अगर आप सरपंच बनते हैं अपने गांव के तो आप क्या करोगे? तो मैं करूँगा installing, installation of toilets, making ponds, roads, best schools, hospital etcetera, ये सब बनाऊंगा। ठीक है, तो ये डन होता है worksheet 89। बहुत ही अच्छी worksheet थी। अगला worksheet देखेंगे 90 का solution. Read the given paragraph and answer the following question. Paragraph दे रखा है, उदयपुर से रिलेट दे रखा है। इससे पहले हमने देखा था राजस्थान से रिलेट है ना, तो अब उदयपुर के बारे में पढ़ेंगे हम। Udaipur is popular known as city of lakes. झीलों की नगरी कहा जाता है उदयपुर को, ये जानी जाती है झीलों की नगरी के रूप में। It is situated in south of Rajasthan, दक्षिण में स्थित है ये राजस्थान के। The city has interconnected lake system which help in regeneration of ground water, regulates the climates conditions. ये चारों तरफ झीलों से घिरा हुआ है ना, तो इसके लिए यहाँ पर जो पानी की समस्या है ना वो नहीं होती है, क्योंकि वहाँ पर ग्राउंड वाटर मिल जाता है आसानी से और क्लाइमेट भी बहुत अच्छा रहता है। It was Maharana Uday Singh who founded the city of Udaipur. उन्होंने फाइंड की थी ये। The city has many big and small lakes like the Pichola lake, Fateh Sagar, Swaroop Sagar. यहाँ पर uh, जो झीलें हैं उनके नाम दिए गए हैं। Udaipur also has some famous hotels like Lake Palace. यहाँ पर ये होटल जो है वो फेमस, uh, उसका नाम दे रखा है Lake Palace. All this makes Udaipur is tourist attraction throughout the year.
तो ये टूरिस्ट अट्रैक्शन, अट्रैक्शन में भी काफ़ी आगे आ रहा है उदयपुर, अभी काफ़ी लोग घूमने जा रहे हैं क्योंकि काफ़ी अच्छा एनवायरनमेंट होता जा रहा है वहाँ पर। तो what is Udaipur known as? City of lakes. Who founded the city? Maharana Uday Singh. Write the name of lakes, uh, that are in Udaipur. Pichola Lake, Fateh Sagar, Swaroop Sagar. How do you think Udaipur contributes the environment? Udaipur have see, um, some, uh, many plants, so they provide, uh, more oxygen to the environment. तो यहाँ पर प्लांट्स भी काफ़ी सारे, क्योंकि झीलें हैं, पानी है, तो वहाँ पे प्लांट्स भी हैं और वहाँ पर इतनी ज़्यादा कटिंग भी नहीं होती है, फॉरेस्ट को भी कटिंग नहीं की गई है वहाँ पर। तो काफ़ी सारे पेड़ पौधे होने की वजह से एनवायरनमेंट में ऑक्सीजन पर्याप्त रूप में रहती है और काफ़ी हेल्प करता है एनवायरनमेंट का। ठीक है, तो जहाँ पर भी अगर आपको कटिंग दिख रही है ना पेड़ों की, तो वहाँ पर रोकने का प्रयास करें। आप प्रयास करें कि वहाँ पर कटिंग ना हो, क्योंकि देश का विकास सिर्फ पेड़ों की कटिंग से नहीं हो सकता है। पेड़ों को बचाएँ और, और उसके अलावा जिस तरह से विकास किया जाना चाहिए वो सोचना चाहिए, ना कि पेड़ों को काट करके। तो ये उदाहरण होता है worksheet 90। अब देखेंगे worksheet 91, जिसमें क्वेश्चन है write a letter to your younger brother wishing him on his birthday. आपको अपने छोटे भाई को विश करने के लिए एक लेटर लिखना है, उसका बर्थडे है, आपको विश करना है उसको, तो आपको एक लेटर लिखना है। 32 Adarsh Nagar near hall hospital, uh, old hospital Ajmer city, uh, Rajasthan. Date लिखनी है जिस भी डेट को ये आप पत्र लिख रहे हैं। Dear Rohan, wish you many happy return of the day. I hope you doing great in, um, studies and enjoying lot, uh, lot in new school. On, uh, on the happy occasion, I pray to God that you get you, uh, your, um, hearty desire fulfilled and, uh, heartily desire fulfilled, and may you succeed in each and every field. Good luck brother, your loving brother Anil. तो इस तरह से आपको लेटर लिखना है। इस तरह की लेटर आपको हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे, तो आप वहाँ से भी चेकआउट कर सकते हैं। तो अब देखेंगे Formative Assessment 13 का सॉल्यूशन, जिसमें क्वेश्चन फर्स्ट है fill in the blanks with correct preposition. Varsha cuts vegetable blank a knife. तो यहाँ पर किससे वर्षा, आ, काट रही है वेजिटेबल्स को? नाइफ के थ्रू। तो यहाँ पर हो जाएगा विद, नाइफ के साथ, है ना। तो जोड़ने का काम कर रहा है, तो यहाँ पर विद प्रीपोजिशन आ जाएगा। Which of these will, will use, uh, use to keep water cool during summer? तो क्ले पॉट, आप वाटर को कोल्ड रख सकते हो समर में, किस में रख सकते हो? क्ले पॉट में। Take the correct option to, uh, complete the below sentence. It is our responsibility to treat everyone with respect. ये हमारा रेस्पॉन्सिबिलिटी कि हम सभी को ट्रीट करें रेस्पेक्टफुली, सभी का आदर करें। Choose the correct word to complete the sentence. Yesterday morning my parents blank for work before I woke up. यहाँ हो जाएगा हैड लेफ्ट। कल, अ, पिछली रा-, दिन की बात हो रही है यहाँ पर, पास्ट की। यस्टरडे मॉर्निंग पिछले, पिछले, उम, सुबह मेरे पेरेंट्स चले गए जब मैं जगा, ठीक है। Uh, select the word to complete the sentence given below. He is very fond of Travelling and visit places, वो बहुत प्यार करता है ट्रैवलिंग और विजिटिंग प्लेसेस, प्लेसेस पर घूमने के लिए। Choose the adjective used in the given sentence. Our teacher can be very kind sometimes. तो यहाँ पर एडजेक्टिव हो जाएगा काइंड, दयालु। Our teacher बहुत ज़्यादा दयालु होते हैं कभी का कुछ टाइम, है ना, हमारे ऊपर। Read the poem given below and answer the following question. The squirrel, squirrel आप समझते हो गिलहरी को बोला जाता है, जिन्होंने हेल्प करी थी श्री राम की राम सेतु बनाने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर the squirrel के बारे में दिया गया है। He wore a question mark for tail, question mark की जैसे उसकी टेल होती है ना, पूंछ होती है ना। The overcoat of grey, grey होता है उसका colour. He sat up straight to eat a nut, nut खाती है वो। He like to tease and play, उसे पसंद होता है चिढ़ाना और खेलना। And if we ran around his tree he want the other way, अगर हम उसके अराउंड घूमते हैं ना, वो दौड़ते हैं, तो वो किसी और जगह चली जाती है, ठीक है। तो ये स्क्वायरल के बारे में था, आप इसे लर्न कर सकते हैं। सेवन क्वेश्चन है, which of these word rhyme with the word tail. Tail का राइम क्या हो जाएगा, rhyming word nail, tail nail. Who like to tease and play, the squirrel, squirrel को पसंद है टीज और प्ले करना। Which line shows colour of the squirrel, क्या शो कर रहा है कलर स्क्वायरल का? An overcoat of grey, grey उसने क्या पहना हुआ है, ग्रे कलर का कोट पहना हुआ है, यानी उसका ग्रे कलर है। What does the creature do if you are around the tree, creature क्या करते हैं अगर अपन आ, उसके चारों ओर घूमते हैं तो creature will go the other way, वो दूसरी जगह चले जाते हैं, दूसरे रास्ते को चूज़ कर लेते हैं। तो ये डन होता है Formative Assessment 13 का सॉल्यूशन। तो हमने यहाँ पर देखा Formative Assessment 13, worksheet 91, worksheet 90, worksheet 89 का सॉल्यूशन। उम्मीद है आपको सभी के सॉल्यूशन अच्छे से समझ आए होंगे। तो जुड़े रहे हमारे चैनल के साथ इसी तरह और इम्पोर्टेंट वीडियोस देखने व सुनने के लिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।